दोस्तों गर आप शरीर को स्वस्थे रखना चाहते हैं तो आप डेली एक्सरसाइज के अलावा अपने डाइट में फ्रूट्स को शामिल करें क्योंकि हम इसे ऐसे बहुत से लोग हैं जो पूरे दीन में एक भी फल नहीं खाते हैं और हम वही चीज खाते हैं जो हमारे शरीर यह आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा यह एक अफोर्डेबल फूड है अगर आप इस फल को डेली रूटीन में शामिल करते हैं सुबह खाली पेट आप अमरूत का सेवन करते हैं तो आप अपने शरीर की कई सारी बीमारियों को खत्म करने के साथ ही आप अपने ब बच्चों की आखे कम चूर होने लगी है जरा टीवी देखना देर तक बढ़ाई करना कम रोश्णी में पढ़ना बढ़ती उम्री और कई बार पॉस्टिक आहर के कमी इस समस्या का कारण बन जाती है विटामिन्स मिनरल्स और केल्शनी कमी से मोतिया वीन और कई तला की पउलत कर सकती है अमृत का सेवन डिवेटी सेट के लिए बहुत ही व्लाद अध के समय में प्र i7 나오र कहा ध महलत के लिए जरूरी होता है एसे में अगर गर्वति महिला फलों में हम अमरूज सेवन कर दो करेंगी तो तो यह उनके और उनके बच्चे के लिए बहुती लाबदायक होगा अम्रूत फोलेट का अच्छा स्त्रोथ है जो गरवास्था के दोरान काफी जरूरी है अगर आप अपने शरीर के शुगर लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं तो अम्रूत खाना शुरू कर दीजिए अम्र अम्रूत का सेवन खाली पर शुरू करें वजन तीजी से कम होगा अम्रूत के सेवन से हमारा दिल भी स्वस्थे रहता है आजकल बहुत बड़ी विमारी यानि हार्ट अटैक की बिमारी कम उम्री के लोगों में देखी जा रही है इसा कारण है हमारा गलत खान पान और हम औ कर ही नहीं पाता और ऐसे केस में इंसान के देख हो जाती है आप अपने दिल को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आप अम्रूत का सेवन खाली पिट जरूर करें अम्रूत में मगनेशियम प्रचुर मातरा में होने के कारण मांच पेशियों को आराम देता है और श्रीर को ठं ज्यादा अम्रूत खाने से पेट खराब हो सकता है क्योंकि इसमें फाइबर के मातरा अधिक होती है इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा 100-500 ग्राम तक ही अम्रूत खाएं गर्वती महिला या फिर स्थन पान कराने वाली महिलाओं को अम्रूत का सेवन सावधानी से करना चा लगी होगी वीडियो जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजे और जाते-जाते होसला अपसाई के लिए वीडियो को लाइक करते हैं आपको वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद